कैसे हैं आप सभी, I'm your trainer Rahul Singh, I hope आप बहुत अच्छे होंगे Guys, आज की class हमारी most important होने वाली है, जो की बहुत demanding है और आपकी demand के बिहाफ पर ही मैंने ये video बनाई है, जिसमें मैं आज आपको सिखाने वाला हूँ cell references, क्योंकि formula जब आप लगाते हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा problem create होती है So guys, आज मेरी इस video को देख लीजए, इस starting से लेके end तक ज़्यादा बड़ी video नहीं होगी ठीक है, 7-8-10 minute की video है, और इसमें आज आपको cell references से related सारी की सारी information में मैं प्रोवाइड करूँगा जिन्होंने मेरा channel अभी तक subscribe नहीं किया है, channel को subscribe कर लीजे, मेरी all videos जितनी भी है, channel पर जाके आप देखिए सारी की सारी video most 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 important है, category wise मैंने video डाली हुई है, और इनको सीख कर आप domestic and corporate sector में job बहुत असानी से कर सकते हैं तो guys, आज की video में हम references यानि की cell references के बारे में जानेंगे, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, हमारे तीन तरह की cell references होते हैं guys, पहला हम पढ़ेंगे relative cell reference के बारे में, second पढ़ेंगे हम absolute cell reference के बारे में, और third पढ़ेंगे हम mixed cell reference के बारे में, तो चलिए मैं आपको practically लेके चलता हूँ किस तरह से आपको ये करना है बिल्कुल अराम से समझेंगे बिल्कुल सिंपल डेटा पर मैं आपको समझाने वाला हूँ चलिए नाव गाइस देखें यहाँ पर मैंने कुछ डेटा बनाया हुआ है जिसमें हम पहले जो समझने वाले है वो relative cell references है देखें यहाँ पर employee code यह sales मैंने डाल दी यहाँ पर जनवरी की और यह sales हमारी फरवरी की अब guys यहाँ पर मुझे total sales निकालने है तो इसका total का मतलब यहाँ तो sum का formula लग जाएगा या हम किस तरह से इसको समझेंगे तो guys देखें मैं is equal to करता हूँ and cell reference इसका reference क्या है b2 right अब मैंने plus किया यहाँ पर और मैंने यहाँ क्या लिखा c2 it means यह वाला cell और यह वाला cell मुझे नहीं पता इसमें क्या लिखा होगा आपको भी नहीं पता इसमें मैं समझ में आगा मैंने control के साथ escape बटन के नीचे एक बटन है ठीक है वह आपको यहाँ पर दिख जाएगा तो guys बहुत ध्यान से देखिए कि यहाँ पर relation relative cell reference हो गया एक दूसरे का देखिए यहाँ पर b2 की जगा तो इसका result बिल्कुल सही आता है वापस मैं control बटन प्रेस कर लेता हूँ इसके आगेगा तो यहाँ पर automatically आ गया अब आप इसको देखेंगे तो F2 करके तो यहाँ पर इसका relation this one यहाँ इसे देखेंगे तो यहाँ पर इसका relation क्या है यह रहा, automatically यह दोनों cell हमारे क्या होते जा रहे है, add होते जा रहे है this call जो हम normally हम use करते है guys, यह है हमारा relative cell reference जहाँ पर automatically यह हमारा use होता रहता है, ठीक है, और change होता रहता है अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, तो is equal to sum यहाँ मैं formal लगाता हूँ, तो देखें, references कहां से कहां तक आगे, this one, यहां से लेके यहां तक और मैं enter करता हूँ, तो लीजिए, इसका sum निकल कर आगया, right तो यह हमारा relative cell reference होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती, normally हम इसको use करते हैं अब जो आगे का references मैं आपको सिखाने वाला हूँ, उसको ध्यान से देखेगा, क्योंकि इस absolute cell reference में हमें F4 बटन का use करना पड़ेगा, वो कैसे करेंगे, आईए जड़ा इसको ध्यान से समझते हैं अब दिखेगा गाईज मैंने क्या कहा, कि is equal to this one, यह जो हमारा cell references है, यानि कि यह जो 25,000 रुपे जो इसमें लिखे हुए हैं, मैंने इसको F4 से fix कर दिया got it, और plus, मैंने इस वाले cell को fix नहीं किया, यह बिल्कुल smoothly इसी तरह से चलेगा, now मैंने इसको enter किया, तो guys, अग मैं इसको नीचे drag करता हूँ तो guys, आप यह ना समझें कि इन दोनों का plus यहाँ पर हो गया है, नई, अब इसको formula को हम एक बार देखते हैं, control के साथ यह बटन दबाते हैं, escape के नीचे वाला बटन है, ठीक है, यह मैं बटा दिता हूँ कौन सा बटन है, this one, okay, तो यह वाला बटन आप use करेंगे, now guys, अब यहाँ पर देखिए, एक बार समझने वाली बात है, कि absolute कर दिया, मतलब बिल्कुल इस्थिर कर दिया, अब मैं अगर यहाँ पर यह data हटा भी देता हूँ, delete भी कर देता हूँ, तो मुरा कोई फरक नहीं पड़ेगा, इसका relation मेरा इसके साथ, इसी का relation इसके साथ, यानि कि ये वाला cell जो है, मुझे यहाँ पर इन सब के साथ add करना था, तो इसको मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर, इसे क्या बोलेंगे, हम fix कर दिया, मैंने, और fix किस चीस से किया है, मैंने इसको, मैं बात करूं यहाँ पर, तो मैंने इसको किस से fix कर दिया, F4 बटन से मैंने इसको fix कर दिया तो यहां पर देखिए column and row यह दोनों की दोनों मेरी क्या हो गई fix हो गई तो चलिए मैं इसको वापस लेके चलता हूँ now guys यह हमारा होगे absolute cell reference now third one अगर मैं आपको समझाऊं तो बहुत ध्यान से समझेगा mixed cell reference मैं आपको समझाने जा रहा हूँ most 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 important है आईए जरह देखिए sheet 3 पर मैं गया यहां पे अब situation इस तरह से आपकी आजाएगी कई बार ऐसी situation आपकी आएगी जिसमें आपको इस तरह से आपको data क्या है solve परना होगा कि बही मुझे commission दी है commission का यह मेरा criteria दिया हुआ है इतनी यह मेरी commission है अब मैं चाहता हूँ कि बही इस 10,000 का 10% यहां पर आ जाए इस 10,000 का यहां तक यह चीज़े क्या हो जाए solve हो जाए right देखे कैसे is equal to अगर मैं यहां पर इस cell का into करता हूँ इस cell में so guys मैं इसको enter करता हूँ तो देखे 1000 आ गया लेकिन जैसे ही मैं इसको drag करूँगा यह देखे क्या आ रहा है इधर drag करूँगा तो यहां पर देखे क्या है यह क्या कर रहा है guys कोशिश करते हैं समझने की कि अ 10,000 रुपे का 10% यहां निकाल दिया लेकिन अब मैं यहां पर अगर enter करता हूँ F2 से तो guys देखे यह B3 into C2 तो इसने सही लिया लेकिन B3 आगे move हो गया है ना तो इसी तरह से आप अपने mind में सोचिए कि यार अगर हम B को A को कुछ ना कुछ तो यहां पर हमें चीज़े करन परना है मैं is equal to करता हूँ this one इसका अब मैं यहां पर F4 प्रेस करता हूँ तो guys यह पूरा का पूरा लॉक हो गया column B and row B एक बार और F4 करता हूँ तो यहां पर मेरी row fix हुई है एक बार और करता हूँ तो यह मेरा column fix हो गया ठीक है जहनी कि जिस से पहले dollar का sign लग जाता है व यहां पर 2 यानि कि मेरी row fix हो गई अब यह रो तो यह आगे चलेगी यहां पर आगे चलेगा C2, D2, E2, F2 यानि कि 2 होना चाहिए यहां पर बात करें तो A3, A4, A5 इस तरह से मैं enter करके देखता हूँ एक बार तो लीजिए guys यहां पर देखे 1000 तो आ गया नीचे मैं इसको आ कि आपको दिखाता हूँ तो क्या बात है देखे A3 बिल्कुल और यहां पर F2, now guys मैं इसको अगर यहां पर इस तरह से अगर drag कर देता हूँ तो देखे इसका भी result बिल्कुल सही आ रहा है और इसका भी result बिल्कुल सही आ रहा है, अगर guys यह cell references का funda नहीं होता और यह fix करने का पंगा नहीं होता तो आपको यहां पर 50 बार फर्मा लगाना पड़ता, अब देखे यहां पर इसको लास्ट में देखते हैं, देखे A12 बिल्कुल A12 ठीक है और यहां पर F2 भी आ गया, so guys यह आपके cell references हैं, I hope आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गए, जिन्हो क्लियर कर सकें, और अपनी जॉब पा सकें, मेरी सारी की सारी वीडियो यहां पर अवेलेवल हैं, नई पुरानी सारी की सारी टैली से रिलेटिड हैं, Excel से रिलेटिड हैं, Word से रिलेटिड हैं, income tax से रिलेटिड हैं, account से रिलेटिड हैं, busy से रिलेटिड हैं, और आपके यह for watching my video have a nice day take care be happy always guys